HCF of two numbers. दोस्तों हम अपना मेथड काम में लेने वाले हैं आपका Prime Factorisation Method. और इसके अलावा आपके पास अन्य मेथड कौन सा है? <clears throat> अन्य मेथड है दोस्तों डिवीजन मेथड। ठीक है, तो डिवीजन मेथड अभी हम काम में नहीं लेने वाले, हम प्राइम फैक्टर के द्वारा आपका निकालना सीखेंगे। तो आप इस video को पूरा देखिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर देखिए जो मैंने पहला ही पहला आपका एग्जाम्पल लिया है वो है आपका दोस्तों 12 एंड 18 का हमें HCF निकालना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इन दोनों के प्राइम फैक्टर कर देता हूँ। प्राइम फैक्टर करने के लिए आप जानते हैं हमें क्या करना पड़ता है, अपने प्राइम नंबर से डिवाइड करना पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए जो 2 3 5 7 1 से 10 तक प्राइम नंबर मैंने लिख दिया। तो इसका प्राइम फैक्टराइजेशन कुछ इस तरह से किया जाता है। एक बार समझना है, उसके बाद ज़िंदगी भर याद रहेगा। इसमें हम अपना प्राइम नंबर से डिवाइड करते हैं। देखो 2 से डिवाइड करना शुरू करते हैं। इसमें 2 का डिवाइड किया कितना, 6 टाइम हो गया। 6 में 2 का डिवाइड किया कितना, 3 टाइम। 3 में 3 का डिवाइड आपका 1 टाइम। तो यहाँ पर इस 12 के आपके प्राइम फैक्टर क्या आ गए, देखो 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई आपका 3। अब 18 की बात करता हूँ ठीक इसी तरह से। देखो इसमें 2 का डिवाइड किया कितना, 9 टाइम हो गया। 9 में आपका 3 का डिवाइड होगा कितना, 3 टाइम। 3 में 3 का डिवाइड 1 टाइम। तो 18 के प्राइम फैक्टर क्या आ गया, देखो ये आपका 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3। हमें यहाँ पे क्या निकालना है दोस्तों, अपना HCF निकालना है। तो इसको आप ऐसे याद रखेंगे। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। यानी आप बस अपने कॉमन फैक्टर को याद रखो। ऐसा फैक्टर जो कि यहाँ भी है, यहाँ भी है, देखो कौन है, 3। उसके बाद देखो 2 यहाँ भी है, यहाँ भी है। अब देखो 3 यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, 2 यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है। तो यह जो इन कॉमन फैक्टर का मल्टीप्लिकेशन है वो आपको क्या देता है दोस्तों, HCF देता है। तो यहाँ पर इनका HCF हमारा कितना निकला, HCF of 1 2 and 1 8 is 6। Okay, अब देखिए नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं हम, अपना थोड़ा अच्छा एग्जांपल लेते हैं, उसमें आपको ज़्यादा समझ आएगा, उसको भी आप ध्यान से देखिएगा।
जैसे दोस्तों मैं अपना 24 एंड 36 की बात करता हूँ, तो यहाँ पे मैं 24 के फैक्टर कर देता हूँ। फैक्टर करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टू थ्री फाइव सेवन, अपने प्राइम नंबर को ध्यान में रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो 24 में मैंने 2 का डिवाइड किया कितना, वन टू टाइम हो गया। इसमें 2 का डिवाइड किया कितना, 6 टाइम हो गया। इसमें 2 का डिवाइड किया कितना, 3 टाइम हो गया। 3 में 3 का डिवाइड किया 1 टाइम। किसी को डिवाइड करने में दिक्कत हो तो ऐसे साइड में लिख के डिवाइड कर लेना चाहिए। कितना, 2 टाइम, ओके, माइनस किया 0 आ गया। जितना टाइम डिवाइड होता है वो इसके देखो ऐसे समझ सकते हैं, इसके जस्ट नीचे लिखना है। इसी तरह से देखो 36 के हम अपना फैक्टर करेंगे, ठीक है। तो इसमें देखो मैंने 2 का डिवाइड किया कितना, वन एट टाइम हो गया। इसमें 2 का डिवाइड किया कितना, 9 टाइम हो गया। 9 में 3 का डिवाइड किया कितना, 3 टाइम। 3 में 3 का डिवाइड आपका 1 टाइम। तो यहाँ पे 24 के फैक्टर क्या आ गए देखो ध्यान से, 2 आपका कितना 3 टाइम आया है और 3 आपका 1 टाइम। 36 की बात करते हैं, देखो इसमें 2 आपका कितना 2 टाइम और 3 भी कितना 2 टाइम। हमें यहाँ पे क्या निकालना है दोस्तों, आपका HCF निकालना है। ओके, तो HCF कैसे आएगा, अभी मैंने आपको बताया कि दोनों के कॉमन फैक्टर का मल्टीप्लाई करना है। कॉमन फैक्टर यानी ऐसा फैक्टर जो कि यहाँ भी है यहाँ भी है, कौन मिल गया 2। अगेन देखो 2 यहाँ भी है यहाँ भी है, ठीक है। अगेन देखो आपका 3 यहाँ भी है यहाँ भी है। अब देखो 2 यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, 3 यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं, मतलब इतना ही है। इनका मल्टीप्लाई कर दिया कितना आ गया दोस्तों आपका 12। तो इस तरह से यहाँ पे आपका क्या निकल जाता है HCF। HCF देखिए ऐसा नंबर होता है जो कि दिए गए नंबर को कंप्लीट डिवाइड करता है और ये आपका हाईएस्ट ऐसा नंबर होता है, ठीक है, जो कि दोनों को कंप्लीट डिवाइड करने में सक्षम होता है। तो इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे दो एग्जाम्पल लिए हमने टू नंबर के HCF निकालने का। अब आपको चाहे कितने भी नंबर दे दिया जाए, क्या करना है, सबका जो कॉमन फैक्टर है यानी ऐसा फैक्टर जो कि सब में हो, जैसे यहाँ के दो की बात की जा रही तो दोनों में हो, उनका मल्टीप्लिकेशन करने से आपका क्या आ जाएगा, HCF आ गया, आ जाएगा। इस तरीके को आप कहीं भी लगा सकते हैं। और हाँ, सबसे महत्वपूर्ण बात ये, आपको फैक्टर करने आने चाहिए। यदि फैक्टर करने में आपने कहीं पर गलती कर दी तो फिर आपका HCF भी गलत निकलेगा। इसीलिए फैक्टर करने की अच्छी प्रैक्टिस करो, HCF आपको आ जाएगा। Thank you.